durg के वार्ड आठ तकियापारा स्थित शासकीय उच्चतर माध्यमिक कन्या शाला भवन की दुर्दशा देख chattisgarh पालक संघ ने अपनी नाराजगी जताई। साथ ही स्कूल परिसर का भ्रमण कर कक्षाओं में अध्ययनरत छात्राओं से चर्चा कर स्कूल में फैली अव्यवस्थाओं का जायजा लिया। एक तरफ chattisgarh की प्रदेश सरकार शिक्षा को मजबूत करने करोड़ों खर्च कर व्यवस्था सुधारने में लगी हुई है, तो वहीं durg के तकियापारा वार्ड आठ में स्थित शासकीय उच्चतर माध्यमिक शाला बेहद गंभीर स्थिति में है, जहां शिक्षकों और छात्रों पर बड़ी दुर्घटना का खतरा मंडरा रहा है। बता दें कि स्कूल की स्थिति देखा जाए तो छत से पानी टपक रहा है एवं कक्षाओं की छत जर्जर हालत में हो चुके हैं। कई कक्षाएं तो इस स्थिति में हैं कि कभी भी छात्राओं एवं शिक्षकों के ऊपर अनहोनी का सबक बन सकती है, जिससे शिक्षक एवं छात्राएं बुरी तरह से डरी हुई नजर आ रही है।
ये देखिए यार आप लोग कैसे जी रहे हैं। तो मैडम ये डर और नहीं लगता आप लोग को गिर जाएगा करके?
आप तो नई बिल्डिंग दे दीजिए हम लोग को।
ये देखो ना, ये तो कभी भी ऐसा लगता है कि जैसे कौन बैठता है यहाँ पे, उनका इंश्योरेंस भाई करवा दो ज़्यादा थोड़ा।
Yes sir.
बेटा एक बात बताओ आप लोग मुझे, ये आप लोगों को तकलीफ नहीं होती इससे?
होती है सर।
तो कितने स्टूडेंट हैं इस स्कूल में?
ये आर्ट्स में होम साइंस में टेन स्टूडेंट।
टोटल स्टूडेंट कितने हैं स्कूल में?
स्कूल की प्रिंसिपल ने बिल्डिंग की वस्तु स्थिति की जानकारी जिला शिक्षा अधिकारी एवं नगर पालिका निगम durg के आयुक्त को दिया, परंतु दोनों विभाग से अब तक कोई भी ऐसी कार्रवाई नहीं की गई जिससे स्थिति को संभाला जा सके। क्या जिला शिक्षा अधिकारी एवं durg नगर निगम के आयुक्त बच्चों या छात्र के साथ कोई अनहोनी का इंतजार कर रहे हैं? इसी कड़ी में मिली शिकायत के आधार पर छात्र पालक संघ के प्रदेश अध्यक्ष नजरुल खान ने स्कूल का दौरा किया और स्कूल की वस्तु स्थिति देख नजरुल खान ने durg नगर निगम के महापौर धीरज बाकलीवाल पर निशाना साधते हुए निगम आयुक्त लोकेश चंद्राकर और जिला शिक्षा अधिकारी के द्वारा संचालित इस स्कूल को बंद कराने की साजिश रचने का आरोप लगाया। बता दें कि durg निगम और जिला शिक्षा अधिकारी के इस अनदेखी वाले रवैये से कहीं न कहीं प्राइवेट स्कूलों को बढ़ावा मिल रहा है, क्योंकि स्कूल के प्रिंसिपल के सूचित करने के बाद भी अब तक स्कूल में कोई झांकने तक नहीं पहुंचा। इस मामले में पालक संघ ने नाराजगी जताते हुए कहा कि अगर कोई हादसा होता है तो महापौर धीरज बाकलीवाल, आयुक्त लोकेश चंद्राकर एवं जिला शिक्षा अधिकारी के नाम एफआईआर दर्ज कराई जाएगी। इस संबंध में नजरुल खान ने प्रतिक्रिया दी।
बहुत ही अफसोस की बात है, हम लोग यहाँ खड़े हैं तकियापारा में शासकीय स्कूल के पास में, उसके सामने में। इस शासकीय स्कूल को आप लोग भी देख लीजिए। यहाँ मैंने और पालक संघ की टीम ने निरीक्षण किया तो यहाँ आप, यहाँ की स्थिति अगर आप देखेंगे तो आप अपने बच्चों को निश्चित तौर पर इस स्कूल पढ़ने के लिए भेजेंगे ही नहीं, क्योंकि दो सौ बच्चों की और यहाँ के शिक्षकों की जान खतरे में है।
और ये मैं कोई बड़ी बात नहीं कर रहा हूँ, इस यहाँ का जो पोर्च है उसकी छत कभी भी गिर सकती है। उसका दबाव इतना हो गया है कि लोहे की जो मोटी मोटी जालियाँ हैं खिड़की में जो लगी हुई हैं वो बैंड होके धनुष के आकार की हो गई हैं। और इसके मामले में मैंने यहाँ के प्राचार्य से बात किया तो प्राचार्य ने मुझे बताया कि इस संबंध में आयुक्त को जानकारी दी गई है लिखित में और बार बार इनको इस बारे में जानकारी दी जा रही है, लेकिन उसके बाद भी ना नगर निगम के आयुक्त और ना नगर निगम के महापौर वो ध्यान नहीं दे रहे हैं और ना ही शिक्षा विभाग ध्यान दे रहा है। तो आप समझिए, मतलब यहाँ 200 बच्चों की और शिक्षकों की ज़िंदगी खतरे में है। और इस स्कूल की स्थिति में आपको और बता देना चाहता हूँ कि ऐसा इसका कोई भी एक कमरा नहीं है जिसके जिसमें पानी ना चूता हो, जिसमें बच्चे क्या बोलते हैं बारिश के वक्त में बच्चों का बच्चों का पैर जो होता है ना वो पानी में रहता है। यह स्थिति है। तो इस तरीके से कौन सरकारी स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ाएगा? तो कहीं ना कहीं इसमें शिक्षा विभाग, नगर निगम और नगर निगम का महापौर, मैं समझता हूं कि वो जनप्रतिनिधि नहीं हो सकता और ऐसे लोगों को बिल्कुल हटाया जाना चाहिए। और ये आम जनता को भी पता होना चाहिए कि दो दो सौ ज़िंदगियां यहाँ खतरे में हैं, ज़िंदगी मौत से जूझ रहे हैं। मैं ये बड़ी बात नहीं कर रहा हूँ, जिसको भी लग रहा है कि इसमें सच्चाई नहीं है, पालक संघ यहाँ की जांच कर चुका है, वो खुद आए। आए दिन यहाँ के छज्जे गिरते रहते हैं, किसी के सर में गिर रहे हैं, किसी के कंधे पे गिर रहे हैं। और क्या नगर निगम, शिक्षा विभाग और क्या बोलते हैं यहाँ का महापौर किसी बड़ी दुर्घटना का इंतज़ार कर रहे हैं कि बड़ी दुर्घटना घटने के बाद किसी बच्ची का खुदा ना खास्ता दबकर मौत हो जाती है, किसी शिक्षक की मौत हो जाती है, तो क्या बोलकर उसके घर में ये संतावना देने जाएंगे कि हमको पूरे मामले की जानकारी थी, उसके बाद भी हम लोगों ने जानबूझकर उसका क्या बोलते हैं उसका जो समस्या थी उसको ठीक नहीं किया, जानबूझकर ऐसा किया ताकि किसी की मृत्यु हो जाए। तो मैं आपके माध्यम से नगर निगम को, शिक्षा विभाग को और नगर निगम के महापौर को ये बताता हूं कि अगर ये गिरा और किसी के ऊपर भी मतलब किसी की जान जाती है या कोई दुर्घटनाग्रस्त होता है तो पालक संघ उसको कोर्ट में घसीटेगा और उसके खिलाफ में हत्या का मामला, हत्या के लिए साजिश रचने का मामला दर्ज करवाएगा।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.